दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम website not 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 secure issue को फिक्स करें। कभी कभी क्या होता है, हमारी वेबसाइट में एसएसएल तो हमारा एक्टिवेट होता है, बट हमारी जो साइट है not secure दिखाता है। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, ये भी हमारी वेबसाइट है और ये जो वेबसाइट हमारे यहाँ पे इस पर एसएसएल तो एक्टिवेट है, बट यहाँ पे not secure दिखा रहा है। तो आज हम इसी इश्यू को फिक्स करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम चलेंगे अपने वर्डप्रेस के एडमिन पैनल में। वर्डप्रेस के एडमिन पैनल में हमें एक ऑप्शन मिलता है सेटिंग का। सेटिंग पे जैसे हम ओवर करेंगे तो हमें एक टॉप पे ऑप्शन मिलेगा जनरल का। तो जनरल ऑप्शन में हम क्लिक करेंगे। जैसे हम जनरल ऑप्शन में क्लिक करेंगे, हमें एक वर्डप्रेस एड्रेस यूआरएल और साइट एड्रेस यूआरएल मिलता है, देखने के लिए मिलता है। तो इसमें क्या, अभी जो हमारा एचटीटीपी यानी जो है, इसको हम यहाँ पे आगे एस ऐड कर देंगे। तो हमने इसमें एस ऐड नहीं किया हुआ, जिसकी वजह से साइट हमारी not secure दिखा रहा है। तो इसको हम यहाँ पे HTTPS ऐड कर देंगे और इसको हम सेव करते हैं, सेव चेंजेस करेंगे। तो अब हम अपने पेज को इसको रिफ्रेश करेंगे वेबसाइट को कि अब यहाँ पे not not secure दिखा रहा है या नहीं। तो अब पेज को हम रिफ्रेश करेंगे। तो जैसे हमारी वेबसाइट को हम रिफ्रेश करेंगे तो हमारा जो इशू है वो फिक्स हो गया है। यानी पहले यहाँ पे not secure आ रहा था, बट यहाँ पे अब not secure remove हो गया है। तो दोस्तों, ऐसे करके आप इस इशू को फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।